में आपका स्वागत है। North East United versus Bengaluru FC आज हम रिव्यू करेंगे। नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड जिस तरीके से खेली ना उड़ीसा एफसी के अगेंस्ट में, जामशेदपुर के अगेंस्ट में, गोवा के अगेंस्ट में, मजा आने वाला है ये Bengaluru FC के match, because Bengaluru FC last में उनकी वीकनेस को एक्सपोज किया गया, उसका पूरा फायदा पेड्रो बेनाली लेने वाले हैं। कैसे लेंगे, Bengaluru FC इससे कैसे बचेगा, इस सबके बारे में बात करेंगे। So stay tuned till the end of this video and don't forget to subscribe Professor Kalinga, because end of the video हम प्रोफेसर की प्रेडिक्शन होने वाला है जो कि 90% एक्यूरेट रहता है। चलिए बात करते हैं। और Bengaluru FC फैन, मैं बस एक ही आपको रिक्वेस्ट है, if BFC के फैन देख रहे हैं वीडियो को तो हैशटैग बीएफसी लिखिए कमेंट पे, मुझे पता चले कि बीएफसी के कितने फैन मेरे वीडियो देखते हैं, तो मैं बीएफसी पे भी जो कंटेंट क्रिएट करूंगा। नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड फैन, आप तो मेरे बहुत दिल के करीब हो और आपकी जो कमेंट्स मुझे बहुत पसंद है। Go and do that again and again and again. चलिए टेक्निकल बोर्ड पे चलते हैं और स्ट्रेटेजिक से बात करेंगे और किससे नहीं। चलिए पहले यार ये बेंगलुरु में होने वाला है। हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड थोड़ा दो ही मैच खेला यार, दो ही मैच जीता यार, 6 ड्रॉ हुई, 8 बेंगलुरु जीता है, बट रिकॉर्ड पलटा रहा है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड, सबका बदला लेने वाला है हिस्ट्री की। One of the best team North East United is fielding right now in 2024-25 season, और इसका बहुत ज्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है उड़ीसा के अगेंस्ट में, जामशेदपुर के अगेंस्ट में और इवन एफसी गोवा के अगेंस्ट में। रिकॉर्ड देखेंगे, लास्ट कुछ मैचेस के रिकॉर्ड आप देख सकते हो, ज्यादा खास नहीं रहा है। टेबल पे नजर देंगे तो टेबल पे अभी बेंगलुरु टॉप में है और 5वें नंबर पे नॉर्थ ईस्ट है। सेम टीम सेम मैचेस खेले हैं, ओनली जस्ट 5 पॉइंट का डिफरेंस है। बेंगलुरु की लास्ट मैच ज्यादा कुछ अच्छा नहीं रहा है और उसका हम देख सकते हैं कि वो थोड़ी जो है no they are struggling big time, and इसका मेन रीजन रहा है ना कि उनकी, मैं दिखाता हूँ अब स्क्रीन में आ रहा है ना, हाँ, तो उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है, मैं आपको लास्ट में दिखाता हूँ जहाँ पे गोवा में वो एक्सप्लोइट हुए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ क्यों हुए हैं। या ये स्क्रीन स्टक क्यों हो जाता है मेरे साथ, स्टक मत हो, मुझे जल्दी जल्दी चाहिए। चलिए, इन्होंने क्या क्या पता है, गोवा ने मिडफील्ड को ओवरलोड किया, क्या क्या मिडफील्ड को ओवरलोड कर दिया और बॉल चलाने नहीं दिया। आप देख सकते हो यहाँ पे कैसे आउट ऑफ शेप हो चुकी थी, कैसे बेंगलुरु आउट ऑफ शेप हो चुकी थी। आप देखो फंस गए थे पूरी तरीके से, पूरी तरीके से फंस चुके थे भाई। अब देख सकते हो, they are not able to move the ball. Game खत्म कर लिया था उन्होंने। देखो आउट ऑफ से, मतलब वो गेम चला ही नहीं पा रहे थे, उन्होंने मिडफील्ड को ब्लॉक कर दिया। And that is the main reason के भाई इनकी डिस्कनेक्ट हो गई। देखो अटैक ही नहीं बन पाया। अब देख सकते हो ना, एडर, नो सुनील, अल्बर्टो सब फंस गए गेम में, कहीं आगे जा ही नहीं पाए। और ये जो है पेड्रो बेनाली देख रहे हैं भाई, सब नोट बना रहे हैं कैसे इस चीज को मैं फायदा लूंगा। और इसका सबसे बड़ा फायदा कैसे लेने वाले पता है? नॉर्थ ईस्ट, मैं आपको दिखाता हूं नॉर्थ ईस्ट कैसे फायदा लेगा। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लूंगा। इन्होंने ऐसा ही किया ना उड़ीसा के एफसी के अगेंस्ट में भी, मिडफील्ड गायब करवा दिया। ये है इनकी अटैक। क्या करते हैं ना, इनकी जो स्ट्राइकर है ना और अजारे, ये दोनों मिडफील्ड में आ जाते हैं, कभी कभी नेस्टर भी आ जाते हैं, और जितिन एमएस पूरा वाइड खड़े रहते हैं। देखो वाइड खड़े रहता है, देखो वाइड। उससे क्या होता है ना, मिडफील्ड ओवरलोड होता है और आप बॉल पास नहीं कर सकते, और ये जो मॉन्स्टर है ना बीमर, वो तुम्हें पास करने ही नहीं देगा। इसके अलावा मुथु भाई, मुथु बड़ा मात मात दे देते हैं सबको। ये जो मिडफील्ड और डिफेंस की इनकी जो सिंक है, पासिंग लेन बंद करेंगे, गारंटीड, मेरे से लिख लो। और वो कर दिए बेंगलुरु में जाके। इनको रोकना नामुमकिन नहीं है, मुमकिन मतलब इनको रोकना मुमकिन नहीं, नामुमकिन है। मैं उनका एक छोटा सा आपको डेटा दिखाना चाहता हूं। आपको ज्यादा टाइम तो नहीं हुआ ना? हाँ चल 4-5 मिनट हुआ है। डर लगता है बताते बताते ना 10-15 मिनट का वीडियो हो जाता है मेरा, फिर एडिट करना पड़ता है। Aladdin, Aladdin and Aladdin, that's it. Bengaluru को अलादीन को रोकना है। वो लेफ्ट में खेलेंगे और राइट साइड में जो हमारे सेंटर बैक खेलने वाले हैं, जो कि देखने लायक रहेगा कौन खेलने वाला है बेंगलुरु में, उनको बहुत काम करना है। नहीं तो पार्थिव, जीतिन और अलादीन डेस्ट्रॉय कर सकते हैं। आप देख लो, नाम देख लो भाई, इनकी एक्सजी देख लो, गोल पर 90 मिनट्स देख लो, इनकी सब देख लो भाई, बहुत ही ज्यादा ही खतरनाक है। समझ रहे हो? टीम्स लेवल पे भी अब जाओगे ना, they are everywhere top, goal per match में नंबर 1 है। मतलब गोल मारता ही मारता है, 2 goal minimum North East United. Concede में आप अभी 1 पे हो कि भाई सबसे कम आप कंसीड करते हो, बट पंजाब ने दिखा दिया कि आपको 3 गोल कैसे मार सकते हैं आपके अगेंस्ट में। इसके अलावा इनकी एवरेज पोजीशन उनका कम है क्योंकि वो काउंटर अटैक में धो डालते हैं। तो वो बोलेंगे बेंगलुरु तुम बॉल लेके घूमो, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तुमको काउंटर पे मारूंगा। और क्लीन शीट में बहुत बढ़िया है, तो यही एक पॉइंट है जो कि शायद नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड इसको देख रही होगी।
And the most important thing कि आपकी टीम किस तरीके से इस सिचुएशन को हैंडल करे, because ये मैच कांटे की टक्कर होने वाली है नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के लिए। उनको अनदर 3 पॉइंट लेना है, पर Bengaluru FC टॉप में रहना है तो ये मैच हारना मुमकिन ही नहीं, मतलब they shouldn't be getting into it. आपका क्या राय है कि नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड में क्या चेंजेस लाना चाहिए? मेरे हिसाब से सेम टीम जाना चाहिए। बेंगलुरु में क्या चेंजेस करना चाहिए, Bengaluru FC के फैन ही बता सकते हैं। और आपको क्या लग रहा है, North East United will be in the top 4 by December? Let me in the comment box. That's about today. Jai Hind.